Hello friends, welcome to another video. इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं, हम लोग बनाने वाले हैं गोल्ड माइन की गेम, ठीक है, जो कि आपके सामने अभी प्रेजेंट है स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। तो वो हम बनाने वाले हैं, देखते हैं एक बार इसका डेमो देख लेते हैं तो हमें ज़्यादा समझ में आएगा कि हम क्या बनाने वाला है, ठीक है। So let's check a demo once. तो देखो यहाँ पर अपना इनिशियल जो स्कोर है वो सौ रहता है, ठीक है। उसके बाद हम जैसे ही आ, क्लिक कर देंगे तो आप देखना, पहले तो मैं होवर करूँगा, ठीक है, किसी भी एक स्क्वायर के ऊपर होवर करता हूँ, देखना तो ऐसा साउंड आ रहा है। मुझे नहीं पता आपको साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा, लेकिन अभी के लिए ऐसा कुछ साउंड आ रहा है, मैंने एक इफेक्ट रखी हुई है, ठीक है। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप देखना, अगर ये गोल्ड आता है ना तो सौ का दो सौ हो जाएगा, ठीक है। और अगर ये बॉम्ब आता है तो आप वहाँ पर हार जाओगे, ठीक है। वही गेम हमने बनाई है, देखते हैं अभी आगे। देखो अभी फिर से गोल्ड आया तो ये हो गया चार सौ, ठीक है। अभी मैं फिर से दूसरी जगह पर क्लिक करता हूँ तो ये हो गया आठ सौ, ठीक है। अभी इस पर क्लिक करता हूँ तो ये हो गया सोलह सौ, ठीक है। इस पर क्लिक करता हूँ तो बत्तीस सौ हो गया। फिर इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक पॉपअप आ रहा है, यू लूज. इसका मतलब है कि दोस्तों हम हम हार गए हैं गेम, और अभी आप देख सकते हो यहाँ पर बॉम्ब आ गया था इसलिए, ठीक है। तो बॉम्ब आ गया था इसलिए हम यहाँ पर गेम हार गए हैं, ठीक है। तो बॉम्ब का मतलब होता है कि भाई आप गेम हार गए हो, ठीक है, आपका जो है वो गेम है वो ख़त्म हो गया है, ठीक है, आप अब घर जा सकते हो, ठीक है। तो ये हमने बनाया है रिएक्ट के अंदर, और साथ साथ में मैंने मतलब जो स्टाइल शीट जो मैंने यूज़ की है वो मैं खुद से ही लिखता हूँ, ठीक है। मैंने कोई लाइब्रेरी या टेलविंड सी एस एस या बूटस्ट्रैप यूज़ नहीं किया, ठीक है, कोई भी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को without wasting any time. Desktop में मैं जाता हूँ और जल्दी से रिएक्ट का एक तगड़ा नया फ्रेश प्रोजेक्ट बनाते हैं और शुरू करते हैं। Let's go. तो मैं अभी आ गया हूँ वाइट जे एस वाली वेबसाइट के अंदर, वाइट जे एस डॉट डेव के ऊपर, ठीक है। अभी आपको यहाँ पर जाना है, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है दोस्तों, एंड then आपको स्क्रॉल करना है, ठीक है, बहुत सारा स्क्रॉल करना पड़ेगा। उसके बाद आपको ये दिख रहा है, ये लाइन, आपको इसको कॉपी करना है, ठीक है। मुझे पता है ये व्यू जेएस यहाँ पर लिखा है, आप देख सकते हो यहाँ पर व्यू लिखा है, लेकिन कोई बात नहीं, आप टेंशन मत लो यार, मेरे पास उसका भी कोई ना कोई रास्ता है, ठीक है। मैंने एक नया फोल्डर बना दिया है माइंस यूट्यूब करके, तो इसको मैं खोलता हूँ जल्दी से, पावर शेल को मैं जल्दी से ओपन करता हूँ, एंड ये अपना पावर हाउस पावर शेल खुल गया है, ठीक है। अभी मैं जल्दी से एक काम करता हूँ, कमांड को पेस्ट करता हूँ, व्यू को चेंज करता हूँ रिएक्ट के साथ, और माई व्यू ऐप को मैं चेंज करता हूँ माई रिएक्ट ऐप के साथ। और जैसे ही एक काम करता हूँ, ऐसे ही यहाँ पर लिख देता हूँ माइंस अंडर स्कोर यूट्यूब, ओके। और जैसे ही एंटर देता हूँ तो आप देख सकते हो ये अभी हो रहा है और हो गया है। ये वाइट जेएस जो है, वाइट जेएस का सेटअप भाई दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फास्ट, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। इसको मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पर मुझे पेस्ट करनी है सारी की सारी कमांड, ठीक है। मैंने कॉपी किया, मैंने एंटर दिया, मैंने पेस्ट एनीवे किया, अभी देख रहे हो आप कि भाई एन पी एम इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है। एन पी एम से सारी की सारी जो डिपेंडेंसीज है और वो सारी चीज़ें हैं वो इंस्टॉल हो रही है, उसको देर लग सकती है थोड़ा, आपके इंटरनेट स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों। मैंने अभी वाईफाई लगा के रखा है जी टी पी एल का, तो इसमें स्पीड थोड़ी ज़्यादा आएगी मेरे ख्याल से, पता नहीं कितनी आ रही है मुझे, लेकिन कोई बात नहीं। ओके नाउ जैसे ये ख़त्म होता है मैं वापस आता हूँ वीडियो में। तो अभी आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर अपना जो लोकल होस्ट है उसकी यूआरएल चल पड़ी है अपने लोकल ब्राउज़र के अंदर, ठीक है, मतलब लोकल सर्वर में, ठीक है। तो मैं इस पर जैसे ही क्लिक करता हूँ, let me click on this भाई, ठीक है, तो आप देख सकते हो कि अपना जो है वाइट वाला जो डिफ़ॉल्ट पेज आता है होम पेज, वो अभी चल पड़ा है, ठीक है। इस पर आप देख सकते हो यहाँ पर काउंटर है, इस पर मैं क्लिक कर सकता हूँ। जैसे मैं काउंटर पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो ये इंक्रीमेंट होता है ऑटोमेटिकली और वो सारी चीज़ें हैं, ठीक है। डिफ़ॉल्ट पेज है तो डिफ़ॉल्ट पेज से आप क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो बात तो मैंने सही की है वैसे। और ये अपना टर्मिनल है, ठीक है। अभी के लिए मैं एक्सटर्नल टर्मिनल यूज़ करता हूँ, कोई बात नहीं भाई, कोई मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैंने इसको वी एस कोड के अंदर खोल दिया है पूरा फोल्डर को। Now let's go to S R C. S R C folder के अंदर अपना जो भी माल होता है वो रहता है। और इसके अंदर से आपको सबसे पहले क्या डिलीट करना है मैं आपको बता दूं, आपको सारी की सारी चीज़ें डिलीट करनी है भाई। आपको कंट्रोल ए और बैक स्पेस दबा देना है, ठीक है। जैसे ही आप कंट्रोल ए बैक स्पेस दबाते हो तो सारी चीज़ें डिलीट हो जाती है अपने आप ही, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर पहले तो एक फंक्शनल कंपोनेंट बना देना है रिएक्ट का। So let me create a functional component. मैं यहाँ पर एक फंक्शन बनाऊंगा और मैं पहले तो इसकी जो फॉन्ट साइज़ है इसको बड़ा करना चाहूँगा। मैंने थोड़ी ज़्यादा ही बड़ा कर दिया फॉन्ट साइज़ को। अभी मैं यहाँ पर लिखूँगा, क्या लिखूँगा आपको पता है, फंक्शन ऐप, और जो कि रिटर्न करेगा एक ब्रैकेट के अंदर, उसके अंदर यहाँ पर आपको लिखना है कोई भी आप चीज़ लिख सकते हो। अभी के लिए मैं ऐप लिखता हूँ। और कोई दिक्कत आ गई है मेरे ख्याल से कि भाई fast refresh only move your component, okay no problem. तो अभी यहाँ पर मैं लिखूँगा एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट और यहाँ पर हमें लिखना है ऐप, ठीक है। तो अब मैं जाता हूँ जल्दी से अपने ब्राउज़र के अंदर और देखते हैं कि भाई क्या चमत्कार हुआ अभी तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ऐप लिख के आ रहा है, आप अभी तक देख सकते हो, ठीक है। सारी चीज़ें क्लियरली काम कर रही है, ठीक है। तो ये ऐप कहाँ पर रिक्वायर्ड है भाई, ठीक है, उसको भी हम देख लेते हैं भाई कि ऐप जो है, जो हमने ऐप यूज़ किया है भाई, वो कहाँ पर अपना जो है वो काम आया है, ठीक है। तो that I also want to check. तो अभी देखते हैं हम कि ये कहाँ पर काम आया है। तो ये जो है वो यहाँ पर काम आया होगा index main dot J S X के अंदर। आप देख सकते हो ऐप जो है उस फाइल का यहाँ पर हमने पाथ लिया है और वो यहाँ पर काम आया है, ठीक है। तो अभी सही से चल रहा है सारी चीज़ें, तो आपको कोई ज़्यादा टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ओके।
Now this is working very fine. अभी मैं क्या करूँगा, सबसे पहले सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, हमें जो बोर्ड बनाना है, ठीक है, हम पहले तो बोर्ड बनाएंगे भाई, ठीक है। राइट साइड पे अपना बोर्ड रहेगा, जैसे ही मैंने आपको एग्जाम्पल साइड में बताया था, राइट साइड पे अपना बोर्ड रहेगा और लेफ्ट साइड में अपना टोटल स्कोर रहेगा, ठीक है। तो मैं जल्दी से ऐप डॉट जे एस के अंदर आता हूँ। पहले मैं एक काम करता हूँ, एक तो पहले मैं स्टाइल शीट बना देता हूँ, ठीक है। स्टाइल शीट बनी हुई होती है पहले, मुझे सिर्फ इंपोर्ट करना रहता है भाई। तो मैं इंपोर्ट लिखूँगा, मैं लिखूँगा भाई आ, जो है एसेट स्लैश ओके, इसके अंदर कुछ भी नहीं है तो मुझे इसकी एक अलग से स्टाइल शीट बना देता हूँ। ओके ये तो है, लेकिन यहाँ पर आ नहीं रही थी दोस्तों, मुझे ऐसा करना पड़ेगा मेरे ख्याल से dot slash asset oh sorry app dot C S S. मेरे ख्याल से ये चल जानी चाहिए ब्राउज़र के अंदर। अगर मैं देखूँ, रिलोड करूँ इसको तो ओके चल गई है, इसलिए ये सेंटर में आ गया, ठीक है, ये एकदम सेंटर में आ गया है तो चल गई है भाई। इसके अंदर सबसे पहले हम यहाँ पर डालेंगे ड्यू को, ठीक है। ड्यू के अंदर हम लोग पहले तो लिखेंगे भाई टोटल स्कोर कितना है तेरा वो बता, ठीक है। तो इसको मैं पी के अंदर डालूंगा, एक पी टैग हम बना देते हैं और इसके अंदर भी हम पी को क्लोज करता हूँ मैं यहाँ पर ऐसे करके, ठीक है। और इसको मैंने कॉपी लाइन डाउन कर दिया है। यहाँ पर मैं लिखूँगा भाई स्कोर क्या है, तो इनिशियल जो स्कोर होता है वो हंड्रेड होता है। तो आप अभी देख सकते हो कि ऐसा कुछ आ रहा है, लेकिन ये बहुत ही छोटा है तो इसको मुझे बड़ा करना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले मैं एक काम करता हूँ, मैं लिखूँगा गोल्डन, गोल्डन जो होता है उसको हम बोल सकते हैं कि क्या बोलते हैं हम, गेम फॉन्ट फैमिली। और यहाँ पर हमें लिखना है भाई गेम फॉन्ट फैमिली लिखना है। उसके बाद हमें लिखना है गेम फॉन्ट फैमिली में हमें क्या चाहिए, तो गेम फॉन्ट फैमिली के अंदर भाई हमें चाहिए गूगल फॉन्ट्स, ठीक है। तो मुझे गूगल के फॉन्ट्स चाहिए, तो ये जो आपको दिखेगा प्ले वाले फॉन्ट्स, ठीक है, गूगल के जो प्ले फॉन्ट्स है वो काफ़ी मज़ेदार फॉन्ट है, इसको हम कॉपी करने वाले हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो पहले तो हम करने वाले हैं इसका इंक्लूड, ठीक है। तो आपको गेट फॉन्ट पे क्लिक करना है, आपको गेट एम्बेड कोड पे क्लिक करना है, then you can go to import, ठीक है। इंपोर्ट वाला जो स्टेटमेंट है वो कॉपी करो, सी एस एस के अंदर आओ, ऐसे ऐसे दो बार एंटर दबाओ, ये जो स्टाइल वाला चीज़ है भाई निकाल दो भाई, इसकी तो कोई ज़रूरत ही नहीं थी, ठीक है, इसको तो निकाल ही दो तुम, ठीक है। तो ये सही से हो गया है, सारी चीज़ें सही से अभी के लिए तो हो गई है। और मुझे यूज़ करना है भाई इसको, इसको मैं यूज़ करना चाहता हूँ, तो मैं कैसे यूज़ करूँगा ग्लोबली, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ बॉडी में, अगर मुझे इसको यूज़ करना है तो मैं ऐसे करूँगा फॉन्ट फैमिली, हमें तो भाई नॉर्मल चाहिए, ठीक है, अभी के लिए लेट्स से कि भाई मैं नॉर्मल यूज़ करता हूँ, या फिर आप बोल्ड भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं बोल्ड यूज़ करने के लिए क्या करूँगा, ब्राउज़र के अंदर जाऊँगा, उसके बाद स्टाइल नॉर्मल को बोल्ड में भी चेंज कर सकता हूँ अगर मुझे बोल्ड चाहिए तो, ठीक है। तो let me change to bold. अरे काम करता हूँ यार, ये जो एक्सटर्नल टर्मिनल है मुझे मज़ा नहीं आ रहा, इसमें क्या है कि हर बार ये बीच में आ रहा है, तो इस इससे अच्छा है मैं अभी अपने टर्मिनल के अंदर ही आ, खोल देता हूँ। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा भाई आ, क्या लिखना था, रिएक्ट नहीं, रिएक्ट नहीं लिखते, M P M run dev लिखना था।
और ये हो गया फिर से शुरू, ठीक है। तो अभी सही से दिख रहा होगा आपको। अभी मैं इसकी फ़ॉन्ट साइज़ को बढ़ाना चाहूँगा, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ये डिव है उसको मैं क्लास दे दूँगा, क्लास नेम टोटल स्कोर ऐसा कुछ, और टोटल स्कोर को मैं टारगेट करूँगा यहाँ पर टोटल स्कोर, और इसकी फ़ॉन्ट फैमिली फ़ॉन्ट साइज़ जो है दोस्तों, फ़ॉन्ट साइज़ को मैं थोड़ा बड़ा करना चाहूँगा। फ़ॉन्ट साइज़ को भाई मैं कर दूँगा कि फ़ॉन्ट साइज़ को forty pixel. Now let's see, तो आप देख सकते हो अभी सही से आ रहा है। और साथ साथ में मुझे और एक चीज़ करनी है, टोटल स्कोर के अंदर जितने भी पी टैग्स हैं, ये पी टैग है, ये पी टैग है, इसकी मार्जिन ऑटोमेटिकली आती है, ठीक है। तो मुझे इसको हटाना भाई, मुझे मार्जिन पसंद ही नहीं है पी टैग्स वालों की, तो इसलिए मैं मार्जिन को करूँगा भाई जीरो, ठीक है, जीरो कर दिया। अभी इसके कलर को मैं करूँगा गोल्ड, ओके गोल्ड हो गया अपना कलर, और चालीस की जगह पर मैं करता हूँ सिक्सटी पिक्सल, और ये हो गया भाई सिक्सटी पिक्सल वाला, ठीक है, सही से एकदम दिख रहा है हमें। एक और मैं ड्यू बनाना चाहूँगा इसके अंदर ही, और इसके अंदर हम डालेंगे भाई बॉर्ड, इसके अंदर आएगा भाई बॉर्ड, ठीक है। लेकिन इसका भी एक बाप होगा जो कि बोलता है पेरेंट ड्यू, ओके बाप नहीं बोलते वैसे, सॉरी, पेरेंट ड्यू बोलता है। इसको फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करता हूँ, और इसका क्लास जो है वो मैं दे दूंगा भाई डिस्प्ले फ्लेक्स। डिस्प्ले फ्लेक्स, ये वैसे मैंने बूटस्ट्रैप यूज़ नहीं किए दोस्तों, इसको मुझे डिफाइन करना पड़ेगा इसी के अंदर, स्टाइल के अंदर। तो मैं डिफाइन करूँगा डिस्प्ले फ्लेक्स करके। नाउ यू कैन सी कि भाई डिस्प्ले फ्लेक्स आ गई है। अभी और एक चीज़ चाहिए मुझे, गैप चाहिए भाई, गैप चाहिए तगड़ा, दस का गैप चाहिए भाई, ठीक है। तो मैं गैप यहाँ पर लिखता हूँ भाई बीस पिक्सल, और इसके ऊपर ही दे देता हूँ इसका क्लास को gap ten. Okay now this is looking good. अभी मैं इसका, इसके गैप को फोर्टी कर देता हूँ, या फिर हंड्रेड कर दूँ यार, हंड्रेड कर दूँ ना तो भी ऐसा ही दिखेगा, ठीक है। अभी ठीक ठाक दिख रहा है, नो प्रॉब्लम। अभी मैं काम करूँगा, मैं बोर्ड जो है उसको लूँगा और इसके अंदर आ, डाल दूंगा, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए भाई, बोर्ड कैसा होना चाहिए। अगर आपको माइंस वाली गेम अगर आपने देखी है, मैंने अभी आपको डेमो बताया था, उसके अंदर फाइव बाय फाइव आपकी ग्रिड चाहिए, ठीक है, फाइव बाय फाइव, जैसे चेस बोर्ड में होता है फाइव इंटू फाइव वाला, वैसा ही हमें चाहिए। तो इसलिए मैं क्या करूँगा, जल्दी से एक नया फोल्डर बनाता हूँ स्क्वायर करके, और इसके अंदर हम लोग डालेंगे दो files, that is square dot C S S है, और दूसरी file that is another file also, that is square dot J S X. J S X का मतलब होता है भाई अपना जो रिएक्ट का जो भी माल मसाला होता है वो उसके अंदर आता है, ठीक है। तो मैं जल्दी से इसके अंदर पहले तो बनाता हूँ एक स्क्वायर नाम का फंक्शन, स्क्वायर उसको रिटर्न करना है एम्प्टी टैग, एंड इसको मैं करूँगा भाई डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट करूँगा इसको। तो एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट स्क्वायर, अरे भाई स्क्वायर हो जा स्क्वायर, यस हो गया स्क्वायर, ठीक है। इसको मैंने रिटर्न कर दिया है। ये ईच स्क्वायर है, ईच स्क्वायर की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये एक स्टाइल्स है तो इसको भी मैं इंपोर्ट कर देता हूँ, इंपोर्ट।
आपको प्रॉपर पाथ डालना है, रिलेटिव पाथ, ठीक है। रिलेटिव पाथ क्या होता है वो तो यार बेसिक सी चीज़ है, आपको पता ही होगी। मान लो कि यहाँ पर मैं जे एस एक्स के अंदर हूँ, तो इसका जो रिलेटिव पाथ हो, होता है वो डॉट स्लैश होता है। डॉट जो होता है वो करंट फोल्डर के ऊपर उंगली करता है, ठीक है। और उसके बाद स्लैश लगा के स्क्वायर डॉट सी एस एस डालते हो तो इस फाइल के ऊपर उंगली करता है वो। इस पर अगर आप कंट्रोल और राइट क्लिक करोगे, कंट्रोल और क्लिक करोगे, सॉरी कंट्रोल और होवर करोगे तो भी आपको ऐसी लिंक दिखेगी। इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये फाइल ओपन हो जाएगी अपने आप, ठीक है। तो इसकी कोई भी आपको मतलब कोई भी आपको परेशानी दिक्कत की समस्या ही नहीं होगी, ओके। अभी मुझे ऐसे बहुत सारे स्क्वायर्स चाहिए, तो अभी के लिए मैं कंटेंट में लिख देता हूँ भाई एक ड्यू मैं रिटर्न करना चाहूँगा, और मैं इन दोनों को ही निकाल दूंगा। इसको बोलते हैं, कुछ बोलते हैं इसको, मैं भूल गया, लेकिन कोई बात नहीं यार। इसको ऐसे करता है, अरे ऐसे ऐसे भाई ऐसे, हाँ। इसके अंदर हमें क्या करना है, अरे यार इसके अंदर मैं एम्प्टी पैरेंथेसिस नहीं रिटर्न कर सकता, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा भाई स्क्वायर है। ये कौन सा है, स्क्वायर है भाई, स्क्वायर, ठीक है। ये जो भी रिटर्न हो रहा है ना वो स्क्वायर है, और इसको भी मुझे ऐसे लिखना पड़ेगा मेरे ख्याल से, हाँ अभी सही से चलेगा। अभी मैं अगर इसको रिक्वायर करता हूँ, लेट्स गो इनटू बॉर्ड, और यहाँ पर मैं एक बार लिखता हूँ भाई स्क्वायर। अब ध्यान से देखना, यहाँ पर आ गया स्क्वायर, ठीक है। अभी मुझे इसको करना है भाई प्रिंट 25 बार, कितनी बार, 25 बार मुझे प्रिंट करना है। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, सबसे पहले मैं एक लूप घुमा सकता हूँ, ठीक है, आइटम्स का, जिसमें 25 बार ये आ, हो जाएगा प्रिंट, ठीक है। तो लेट्स सी कि हम कैसे 25 बार लूप घुमाते हैं। यहाँ पर मैं लिखूँगा सबसे पहले भाई आइटम्स करके, कॉन्स्ट आइटम्स, या फिर ऐसा कुछ आप कह सकते हो, आइटम्स इक्वल्स टू यहाँ पर लिखूँगा फॉर ईच, ऐसा भी लूप घुमा सकते हैं, या फिर आप कुछ भी कर सकते हो यार, बहुत ईजी है। Let me just say square equals to, या फिर आइटम्स इक्वल्स टू, ये ऐसा आएगा, ओके। और इसके अंदर हम पुश करेंगे तो फॉर फॉर लूप हम घुमाएंगे। फॉर लूप को हम कितनी बार घुमाएंगे भाई, 25 बार घुमा दो, ठीक है, 25 बार घुमा दो और ज़ीरो से स्टार्ट करो, नो प्रॉब्लम, ज़ीरो से स्टार्ट कर दो, नो प्रॉब्लम, लेकिन 25 बार घुमा दो, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसको करना है, एलिमेंट को मैं निकाल दूंगा और हमें यहाँ पर करना है आइटम्स डॉट पुश। इसके अंदर हमें पुश करना है कौन सा एलिमेंट भाई, हमें एलिमेंट पुश करना है स्क्वायर वाला, राइट। तो let me just say square, और मैंने स्क्वायर पुश कर दिया इसके अंदर, ठीक है। और इसके अंदर अब अभी मैं क्या करूँगा कि मान लो इसको हटा के मैं ऐसे कर्ली ब्रैकेट्स लगा के आइटम्स यहाँ पर रख सकता हूँ, और आप देख सकते हो कि ये यार यहाँ पर 25 बार आ गया, ठीक है। मुझे 25 बार ऐसे नहीं चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, अभी आ तो गया है, ठीक है, अभी के लिए तो आ गया है। अभी मुझे इसमें भी कोई मतलब प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आ तो गया है। अभी आइटम्स को मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे लगता है ये सही है अभी के लिए जो भी है वो, ठीक है। अभी मुझे कुछ ज़्यादा इसमें करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक चीज़ मैं ख़ास करूँगा इसमें। सबसे पहले तो यार इसका ना, इसको मतलब ये फॉर्मेटिंग सही नहीं है, ये फॉर्मेटिंग ही मुझे नहीं पसंद आई।
ओके, अभी के लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले एक ड्यू बनाऊँगा। ड्यू के अंदर हम लोग लिखेंगे इसका क्लास का नाम स्क्वायर आइटम। इस स्क्वायर आइटम को मैं जल्दी से आ, कुछ स्टाइल दे देता हूँ। विड्थ दे दूंगा भाई सौ पिक्सल, हाइट दे दूंगा सौ पिक्सल, बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ रेड। ये जो भी आ गया चलो कोई बात नहीं यार, दे देता हूँ जो भी आ गया वो, ठीक है। अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर सौ पिक्सल वाला बहुत लंबी लाइन हो गई, ठीक है। तो मुझे अभी और एक चीज़ चाहिए भाई, ध्यान से सुनना। ये जो है ना भाई, ये ये जो है, ठीक है, इसको मुझे ग्रिड बनाना है पहले तो। तो इसका क्लास मैं लिखूंगा भाई डी फ्लेक्स और डी ग्रिड, ठीक है। डी ग्रिड जो है वो क्या करेगा भाई कि इसकी जो डिस्प्ले है उसको हम बनाने वाले हैं ग्रिड। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ डिस्प्ले ग्रिड, तो इसकी डिस्प्ले जो है वो हो जाएगी अभी ग्रिड वाली, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है कि grid template, grid template column या फिर ऐसा ही कुछ एलिमेंट आता है ग्रिड टेम्पलेट करके, उसको हमें यहाँ पर यूज़ करना है। तो let me just say grid template और कॉलम है या फिर ऐसा कुछ है, डी ग्रिड टेम्पलेट कॉलम यहाँ पर बता रहा है, तो वही होगा दोस्तों। ग्रिड टेम्पलेट कॉलम्स है, ऐसे है, टू एफ आर है, बहुत सारी चीज़ें हैं और आप रिपीट भी कर सकते हो बहुत सारी बार। तो मैं इसको कॉपी करूँगा सबसे पहले ग्रिड टेम्पलेट कॉलम को, और मैं भाई सौ बार सौ पिक्सल को पाँच बार कॉपी करना चाहूँगा, ठीक है। अब देखते हैं, नाउ यू कैन सी कि एक परफेक्ट स्क्वायर यहाँ पर बन के आ गया है अपने सामने, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये कम्प्लीटली आ चुका है अपना, ठीक है, स्क्वायर आ गया है। लेकिन एक और मैं बात बता दूं आप लोगों को, ठीक है, ये स्क्वायर तो है लेकिन मुझे इसमें गैप भी चाहिए। तो मैं यहाँ पर गैप लिखना चाहूँगा भाई, रो गैप लिख दो भाई दस पिक्सल और कॉलम गैप भी गाय कर ही दे दस पिक्सल, कॉलम गैप भी कर दे, ठीक है। तो जैसे ही आप रो गैप और कॉलम गैप लिखोगे तो आपको ऐसा परफेक्ट स्क्वायर आपको नज़र आएगा, ठीक है। ये परफेक्ट स्क्वायर ही है भाई, ओके। और एक चीज़ मैं आपको बताऊँगा, ये जो टोटल स्कोर है ना, उसको भी आपको स्टाइल देना पड़ेगा, मार्जिन देना पड़ेगा from top. Then total score को मैं मार्जिन करूँगा भाई टॉप से, इसको मुझे देना है सौ पिक्सल और अभी काफ़ी नीचे आ गया है ये, फिफ्टी करूँगा वन फिफ्टी, ओके अभी काफ़ी सही लग रहा है, ठीक है, अभी काफ़ी सही लग रहा है मुझे तो यार बहुत ही पसंद आया। और इसकी विड्थ जो है ना भाई, इसकी विड्थ को मैं कर सकता हूँ भाई नाइन्टी पिक्सल, ठीक है, नाइन्टी पिक्सल, और अभी सही लग रहा है। लेकिन मुझे इसका जो क्या बोलते हैं, इसका इसकी जो स्टाइल थी वो भी मुझे थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। App dot C S S के अंदर ही है मेरे ख्याल से, यहाँ पर मुझे नाइन्टी करना पड़ेगा भाई, Now you can see कि ये अभी तगड़ा दिख रहा है, बहुत ही सही दिख रहा है, ठीक है। अभी इसका जो बैकग्राउंड है इसको मैं चेंज कर सकता हूँ, मुझे जो कलर देना है वो दे सकता हूँ, लेकिन अभी के लिए मैं मानता हूँ कि यार ये कलर भी मतलब कोई ऐसा बुरा नहीं लग रहा, ठीक है। तो ये कलर भी ठीक ठाक ही लग रहा है, तो इसको भी अभी रहने देते हैं, ठीक है। Let's just keep it as it is, ठीक है, जैसा ही वैसा ही हम रखते हैं अभी के लिए, नो प्रॉब्लम। तो नाउ अब दोस्तों हमें क्या करना है, अब मैं आपको एकदम सिंपल सी चीज़ बताता हूँ, हमें हमारा लॉजिक बताता हूँ गेम का, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है भाई, देखना शांति से सुनना। पच्चीस स्क्वायर है हमारे पास, कितने, फाइव बाई फाइव की ग्रिड है, फाइव इंटू फाइव होता है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव का अपना पास स्क्वायर है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव अपने पास स्क्वायर है, उसके अंदर तीन में बॉम्ब होगा, ठीक है, तीन के अंदर बॉम्ब होगा और बाईस के अंदर क्या होगा भाई, गोल्ड होगा। क्या होगा, गोल्ड। तो बाईस के अंदर गोल्ड होगा और तीन स्क्वायर के अंदर बॉम्ब होगा, ठीक है। अगर कोई भी बंदा बॉम्ब सिलेक्ट करता है भाई, कोई भी बंदा बॉम्ब सिलेक्ट करता है, ठीक है, तो वो मैच हार जाएगा, ओके, वो गेम हार जाएगा और वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा गेम से, ठीक है। अगर गोल्ड अगर वो सिलेक्ट कर देता है तो इसका जो ये स्कोर आपको दिख रहा है, ठीक है, वो हो जाएगा भाई डबल, सौ से हो जाएगा दो सौ, दो सौ से चार सौ, चार सौ से आठ सौ, आठ सौ से सोलह सौ, ऐसे बढ़ता ही जाएगा, ठीक है, स्कोर, ओके। तो ऐसे हमारी पूरी की पूरी गेम है, गेमिंग सेटअप है इतना सा, ठीक है। स्कोर पे है डिपेंडेंट, ठीक है, यहाँ पर पैसा वैसा नहीं हमने मेंशन किया, ये स्कोर ही है, प्योर स्कोर है, ठीक है। तो अभी चलते हैं जल्दी से अपने आ, क्या बोलते हैं वी एस कोड के अंदर, और हम अब वही थोड़ा सा रैंडम तीन कोई भी रैंडम हमें नंबर सिलेक्ट करना है पच्चीस में से, ठीक है। तीन रैंडम नंबर हमें सिलेक्ट करना है पच्चीस नंबर में से, ज़ीरो से ट्वेंटी फोर या फिर वन से ट्वेंटी फाइव में से कोई भी हमें तीन रैंडम नंबर्स चाहिए, ठीक है। तो हम कैसे करते हैं, मैं देखता हूँ यहाँ पर एक लिखता हूँ कि भाई रैंडम नंबर जनरेटर जेएस, भाई जेएस के अंदर रैंडम नंबर कैसे जनरेट करता है, तो भाई एक बात बताऊँ मैं आपको, ये रहा स्टैक ओवरफ्लो भाई, देख लो तुम, ठीक है। स्टैक ओवरफ्लो में भाई ये देखना, ये ये जो है ना, ये पहला लेक्चर, पहला वाला, इसको आपको कॉपी करना है, गेट रैंडम आर्बिटरी मैक्स और मिन, ठीक है। इसको मैं कॉपी करूंगा भाई सबसे पहले तो, उसके बाद मैं इसको बाहर ही पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। Get arbitrary, get random number, यार आर्बिटरी भी चलेगा, कोई बात नहीं। अभी मुझे मुझे इसको तीन बार कॉल करना है, कितनी बार, तीन बार मुझे कॉल करना है इसको। तो मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले यहाँ पर एक कॉन्स्ट या फिर लेट रैंडम नंबर्स का एरे बनाऊंगा, दैट इज़ एम्प्टी array. और उसके बाद यार तीन बार मैं इसको कॉल कर दूंगा, रैंडम नंबर डॉट पुश करूंगा पहले तो, गेट रैंडम आर्बिटरी नंबर्स, उसके अंदर मुझे एक से पच्चीस के बीच में चाहिए भाई, और इसको मैं यार तीन बार कॉपी कर दूंगा, बात ख़त्म यार, हो गया अपना, ठीक है। तो अपना जो तीन रैंडम हमें नंबर मिल जाएंगे। लेकिन और एक चीज़ है, आ, मुझे यहाँ पर लगता है कि returns returns a number between inclusive और एक्सक्लूसिव, तो मैक्स को ये एक्सक्लूसिव करता है भाई, मुझे मैक्स को एक्सक्लूसिव नहीं चाहिए, मुझे आ, इंक्लूसिव चाहिए। इंक्लूसिव का मतलब है भाई ये जो लास्ट नंबर है उसको भी इंक्लूड करता है, ठीक है, जो 25 है अपना उसको भी इंक्लूड करता है। वैसे ऐसा फ़र्क नहीं पड़ता, अगर मैं ऐसा ही रखता हूँ तो भी चल जाएगा। मुझे यहाँ पर सिर्फ 26 करना था, कितना करना था, 26 करना था, ठीक है। अभी मैं इसको लॉक करूँगा, ध्यान से देखना, लॉक करता हूँ तो क्या होता है। लॉक करके मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ। Now let's go to inspect and you can see कि ये यहाँ पर आ रहा है और एक वार्निंग भी आ रहा है। इस वार्निंग को हम जल्दी से दूर करते हैं कीज दे के, ठीक है, कीज कीज दे के नहीं, की दे के, की, ओके। तो मैं इसको ऐसे करता हूँ की और इंडेक्स, अरे भाई इंडेक्स आ जा भाई, इंडेक्स, ठीक है। तो अभी आप देखना यार क्या हो गया भाई, आ, ओके नो प्रॉब्लम यार, रिफ़्रेश करता हूँ। ओके अभी आप देख सकते हो कि यार यहाँ पर ये आ रहा है। अरे यार ये तो यार हमारा कोई काम का ही नहीं है, ठीक है, मतलब सच बोलूँ ये भाई कोई काम का नहीं है, ठीक है। मुझे भाई इंटीजर चाहिए, इंटीजर, ठीक है, मुझे नहीं चाहिए आपका वो नंबर जो आप देना चाहते हैं हमें, मुझे इंटीजर ही चाहिए, इंटीजर ही चाहिए भाई, ठीक है। तो भाई मैंने हमने तो भाई हमने कर दिया है यहाँ पर ऐसे करके आ, क्या बोलते हैं, सीन हो गया है अपना, ठीक है। इसको मैं रिलोड करूँगा तो आप ध्यान से देखोगे। और, और एक चीज़ हमें करनी है भाई, और एक चीज़ करनी है, एक चीज़ और करनी है हमें। मैं यहाँ पर एक वाइल लूप घुमाऊंगा भाई, वाइल ट्रू, ये ट्रू रहेगा, ये इन्फिनाइट लूप लूप रहेगा। इसमें मैं एक ही बार इसको पास करूँगा, इसको मैं करूँगा let let condition met equals to false. पहले मैं फॉल्स करूँगा, इफ कंडीशन मेट ब्रेक कर दूंगा लूप को। और हमें यहाँ पर क्या करना है कि पहले तो ये नंबर लेना है भाई, ठीक है। इस नंबर को मैं लेऊंगा वेरिएबल के अंदर, लेट वेरिएबल इक्वल्स टू, या फिर ऐसा कुछ भी कर सकते हो, if random number, if random number, random number जो है वो है रैंडम नंबर्स के अंदर, ठीक है। If random numbers dot includes, ये मेरे एरे के अंदर एक मेथड होती है इंक्लूड्स करके javascript के अंदर, जिसके अंदर आप पास कर सकते हो रैंडम नंबर को, जो भी आपका रैंडम नंबर आया वो। अगर ये है भाई, ठीक है, ये है, ओके, ये है तो भाई हमें दूसरा एक वेरिएबल जनरेट करना पड़ेगा, एल्स हम इसको पुश कर देंगे, ठीक है। एल्स जो हमारे पास आया उसको हम पुश कर देंगे इसके अंदर, और मैं इसको यहाँ पर रखूँगा। एल्स हमें क्या करना पड़ेगा, एक नया रैंडम नंबर जनरेट करना पड़ेगा, ठीक है। और ऐसे ही चल चलता जाएगा चलता जाएगा, मेरे ख्याल से ये चल जाएगा। एंड फिर हमें देखना है भाई कि इफ़ इफ़ कंडीशन मेट, तो इसका मतलब है भाई रैंडम नंबर जो है उसकी अगर हम लेंथ देख लेंगे equal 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 to three है, ठीक है, तो भाई ब्रेक कर दो इसको, ठीक है, तो ब्रेक कर दो। मुझे पता नहीं चला अनएक्सपेक्टेड कांस्टेंट कंडीशन क्यों भाई, कंडीशन में डिक्लेयर बट इसने वाली वैल्यू रीड, तो कंडीशन मेट भाई, कंडीशन मेट का तो मतलब वो सवाल ही नहीं रहा फिर। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि जो मैंने कंडीशन फॉल्स मारी थी भाई वो कंडीशन हो गई है अभी, मतलब जो भी प्रॉब्लम था मेरे लॉजिक में वो मैंने फिक्स कर दिया है, ठीक है। मैंने ऑफ कैमरा किया था क्योंकि मुझे थोड़ी चैट जीपीटी की हेल्प लेनी पड़ी थी। वैसे ये कंप्लीट ईजी लॉजिक है, मैंने किया हुआ है, लेकिन फिर भी पता नहीं अभी याद नहीं आ रहा था। कोई बात नहीं, अभी छोड़ते इसको और जल्दी से मैं भाई जाता हूँ इसके अंदर, इसको मैं अभी लॉक करता हूँ, ठीक है। मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूँ, इसको मैं लॉक करता हूँ रैंडम नंबर्स को। अभी आप देखना कि भाई होल नंबर्स मिलेंगे आपको, होल नंबर्स, ठीक है। मैं इसको पहले तो बंद करके शुरू करता हूँ, दो सेकंड लगेगा भाई, दो सेकंड, ठीक है। क्रिएट रिएक्ट ऐप से भाई वाइट जीएस तो काफ़ी मतलब पावरफुल है, मुझे ये लगता है। आप लोगों की क्या राय है वो आप कमेंट में बता देना, अपनी अपनी राय डाल दे देना, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर है भाई अरे थ्री फोर ट्वेंटी फोर और ऐसा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है भाई, सबसे पहले मैं करूँगा भाई इसको मैं यहाँ पर ज़ीरो से जो स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं इसको करूँगा भाई वन से स्टार्ट और लेस देन और इक्वल्स टू की कंडीशन मार दूंगा, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन कोई बात नहीं, चलेगा, कोई भी आप कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं कंडीशन डालूंगा इफ़ इंडेक्स, या फिर हम कर सकते हैं रैंडम नंबर्स जो कि हमने मिले हैं उसके अंदर अगर ये इंडेक्स है भाई, अगर है तो कुछ और आएगा और अगर नहीं है तो कुछ और आएगा। तो अगर नहीं है तो हम डायरेक्टली पुश कर देंगे, ठीक है, मतलब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर है तो हमें इस स्क्वायर के अंदर एक प्रॉप लेना है एज ए आर्ग्यूमेंट, हमें पा, पास करना है। तो इसके अंदर मैं प्रॉप डालेंगे भाई माइन, कौन सा माइन, कि भाई ये बॉम्ब है, माइन का मतलब होता है भाई बॉम्ब, ठीक है। तो ये माइन है या नहीं है, तो वो यहाँ पर मैं पास करूँगा माइन इक्वल्स टू भाई है ट्रू, माइन है भाई, ठीक है। अगर इसके अंदर रैंडम नंबर्स आ गया तो भाई माइन है ही ना, सिंपल सी बात है। अभी मैंने यहाँ पर माइन यूज़ नहीं किया इसलिए ये कंप्लेन कर रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, इसको छोड़ दो आप। तो अभी बहुत ही ईजीली अपना सही से चल जाएगा। ये तो बहुत सारा बार रिलोड हुआ होगा, पेज रिफ्रेश हुआ होगा, इसलिए ये आ रहा है, बाकी वैसे ये नॉर्मली नहीं आता, ठीक है। तो ये बहुत ही ईजीली अपना काम हो गया। अभी एक और मैं चीज़ आपको बताऊँगा, ये जो एक फोल्डर है, मैं आपको ये ये जो असेट है ना भाई, इसके अंदर एस आर सी के अंदर जाओगे आप एसेट के अंदर, तो आपको ये सारी चीज़ें मिलेगी। आपको साउंड इफेक्ट मिलेगा, बॉम्ब मिलेगा, ऑडियो गोल्ड मिलेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर मिल जाएगी। तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में अंदर से डाउनलोड कर देनी है। मैं गिटहब में भी अपने फुल प्रोजेक्ट की लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। मैं एसेट्स में जाऊँगा और एसेट्स के अंदर मैं जल्दी से ये सारी चीज़ें पेस्ट करता हूँ। और रिएक्ट वाले आइकन को अभी कोई ज़रूरत नहीं है हमारी, या हमें उनकी ज़रूरत नहीं है, तो हम डिलीट करते हैं उसके, ठीक है। तो माइंड ट्रू किया मैंने।
अभी क्या होगा, अभी मैं एक नॉर्मली एक, एक काम करता हूँ, मुझे थोड़ा स्टाइल ऐड करना है इसके अंदर भाई। जैसे स्क्वायर आइटम के ऊपर होवर हो, ठीक है, तो उसका जो मार्जिन बॉटम से होता है भाई वो थोड़ा बढ़ जाना चाहिए, ठीक है, मुझे वही करना है। तो मैं क्या करूँगा भाई, मैं कर सकता हूँ ट्रांसलेट या फिर या फिर ट्रांजिशन एक्स या फिर ट्रांसलेट एक्स, क्या आता है भाई ये देख लेना दो। ट्रांसलेट एक्स आता है, translate X C S S, yes translate X ही आता है भाई। और मैं इसको कॉपी करूँगा भाई, इस फंक्शन को कॉपी करता हूँ करता हूँ। मुझे सिंटैक्स यार याद नहीं रहती, मैं सीधा बोलता हूँ, ठीक है। तो माइनस टेन पिक्सल, और एक्चुअली मैं ये ऐसे काम नहीं होता, ये ट्रांसफॉर्म मुझे सामने लिखना पड़ेगा, उसके बाद ट्रांसलेट एक्स चलता है। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ, इसको यहाँ पर पेस्ट करता हूँ और अब देखते हैं, लेट्स सी। तो आप देख सकते हो तो लेफ्ट साइड जा रहा है, ठीक है। मुझे वाई में चाहिए वाई तो, तो वाई में चाहिए और वो भी टेन पिक्सल चाहिए। अब देखो अभी ये नीचे आ रहा है, नीचे नहीं चाहिए भाई मुझे, मुझे तो ऊपर चाहिए, ठीक है। और यार ऐसे भी नहीं, इतना भी ज़्यादा नहीं, मुझे पाँच पिक्सल ही चाहिए। ओके अभी सही चल रहा है। और एक चीज़, मैं इसके कर्सर जो है उसको कर दूंगा पॉइंटर, तो आपको जो ये कर्सर का साइन है वो चेंज होता हुआ दिखेगा आप अपनी स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। आप अभी देख सकते हो ईजीली, ठीक है। तो ये सही से चल रहा है, ये सारी की सारी चीज़ें सही से चल रही है, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा, जैसे ही होवर होता है भाई, होवर जैसा ही होता है तो एक साउंड इफेक्ट तो यार प्ले होनी चाहिए, राइट। तो मैं इस पर एक जल्दी से एक जल्दी से इवेंट लगाता हूँ ऑन माउस एंटर, और इसके अंदर हम लोग पहले तो माउस एंटर हैंडल, ठीक है, इस इसको हम पहले तो क्या क्रिएट करता है, इस फंक्शन को मैं क्रिएट करता हूँ। तो इस फंक्शन में क्या करेगा भाई, हम लोग क्या करेंगे, एक एक ऑडियो का ऑब्जेक्ट है उसको पहले तो हम लेंगे, ठीक है, इस इसके अंदर। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो इंपोर्ट करूँगा, इंपोर्ट इंपोर्ट भाई सबसे पहले करो भाई, इंपोर्ट करो होवर इफेक्ट को, hover effect song, hover effect उसको इंपोर्ट करो भाई from dot dot slash assets के अंदर साउंड के अंदर होवर डॉट वेव में से, ठीक है। तो ये हमें मिल गया है भाई। अभी मैं क्या करूँगा, एक न्यू ऑडियो करके क्रिएट करूँगा, कॉन्स्ट सॉन्ग, अरे या, या फिर मैं कर सकता हूँ sound equals to new audio, और इसके अंदर हम ये पास कर देंगे और उसके बाद हमें करना है साउंड डॉट प्ले, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, ये मैंने की। अब देखते हैं क्या होता है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर कुछ आ नहीं रहा, मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम आ गई है इसके अंदर। मैं देखूँ, play fail because the user did not interact with the document first, तो ये प्रॉब्लम आ रही है। तो मुझे इसका कुछ ना कुछ सॉल्यूशन लाना पड़ेगा। मैं देखता हूँ स्टैक ओवरफ्लो के अंदर कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। और लेट्स सी कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। ओके, अभी सही से चल रहा है ये। ओके, मेरे मेरे पीसी में अभी साउंड आ रही है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो साउंड का ऑप्शन है ये आपको दिखेगा यहाँ पर। जैसे मैं इस पर होवर करता हूँ और जैसे मैं बाहर निकलता हूँ तो ये बंद होना चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा सबसे पहले, अभी सही से चल रहा है, ओके। आपके पीसी में अगर कोई भी प्रॉब्लम आए तो मुझे बता देना, मैं इसका कुछ सॉल्यूशन लाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है कि यार सबसे पहले तो मैं मुझे इसको डिस्ट्रॉय करना है जैसे ये बाहर निकलता है। तो मैं पहले तो यार एक कॉन्स्ट होवर इफेक्ट ऐसा कुछ बना सकता हूँ, लेकिन एक काम करते हैं अभी के लिए हम शॉर्ट ही रखते हैं गेम को, ज़्यादा हमें कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना। ओके, अभी सही से चल रहा है, तो स्क्वायर सही से चल रहा है दोस्तों। अभी मैं क्या करूँगा, अभी सबसे पहले यार फंक्शन माउस एंटर हैंडल और साउंड न्यू ऑडियो भी आ गया है, सब चीज़ें आ गई है। अब मैं करूँगा भाई एक और चीज़ कि जैसे ही क्लिक होता है, ऑन क्लिक लिसनर लगाता हूँ, क्लिक हैंडलर हैंडलर, ठीक है। क्लिक हैंडलर को भाई मुझे कॉल करना है, फंक्शन क्लिक हैंडलर। इसको हम कैसे कॉल करेंगे सबसे पहले मैं आपको बता दूं। तो जैसे ही क्लिक होता है इसको मुझे कॉपी करना है और, और होवर इफेक्ट के जगह पर भाई मुझे करना है आ, विन इफेक्ट। विन तो नहीं कह सकता, लेकिन मैं कह सकता हूँ भाई डायमंड इफेक्ट, डायमंड इफेक्ट, क्योंकि हमने तो गोल्ड ही यूज़ किया है, लेकिन आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सो डायमंड इफेक्ट, ओके, मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम आ रही है। डायमंड इफेक्ट हमें यूज़ करना है। ओके, तो भाई मुझे यहाँ पर करना पड़ेगा गोल्ड, ठीक है।
अभी सही से चल रहा है। मेरे पीसी में तो सही से आवाज़ आ रही है, आपके पीसी में मुझे नहीं पता कि भाई आवाज़ आ रही है नहीं आ रही है, ठीक है। मैं अपना पीसी का देख सकता हूँ, ठीक है। आपके पीसी में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मुझे बता देना, हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे पूरी की पूरी। तो ये हो गया भाई डायमंड इफेक्ट वाला साउंड भी प्ले हो गया। लेकिन सबसे पहली चीज़ है कि भाई डायमंड इफेक्ट वाला साउंड अगर तभी प्ले होगा जब ये माइन नहीं होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं इफ़ माइन, अगर माइन नहीं है तो ये सारी चीज़ें करो, ठीक है। एल्स, एल्स हम लिखेंगे भाई, एल्स, एल्स हम क्या करेंगे, माइन है का मतलब एल्स भाई माइन है ये, ठीक है। तो हमें गेम ओवर जो है वो ट्रू करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक स्टेट बनाता हूँ, let game over, game over, और यहाँ पर हम लिखेंगे set game over equals to use state, और यहाँ पर हम करेंगे भाई फॉल्स। पहले तो गेम ओवर होती नहीं है स्टार्टिंग में, और इसको मैं पास करना चाहूँगा इन दोनों के अंदर, game over equals to game over, और उसके बाद हम यहाँ पर इसको भी ऐसे कर देंगे, और यहाँ पर हम लिखेंगे set game over equals to set game over, ठीक है, जो भी यहाँ पर हमने चूज़ किया था वो। अभी मैं इसके अंदर जाऊँगा, सबसे पहले तो भाई मैं इसका जो एस है इसको स्मॉल करता हूँ, ठीक है, इसको भी स्मॉल करता हूँ, और ये लास्ट वाला ओके। अभी सही से हो गया अपना स्मॉल सारी की सारी चीज़ें। अभी मैं क्या करूँगा भाई, अभी मैं इसको एक्सेप्ट करूँगा। सबसे पहले भाई सेट मैं करूँगा set game over, set game over है एक चीज़, दूसरी चीज़ है भाई game over, game over, game over है और एक सेट गेम ओवर है। तो सबसे पहले हम करेंगे भाई set game over, set game over equals to true, ठीक है, बात ख़त्म हो गई भाई, set game over equals to true. और उसके बाद भी हम काफ़ी सारी चीज़ें करेंगे, लेकिन अभी के लिए इतना रखते हैं। और एक चीज़, हमें ना दो चीज़ें ऐड करनी है, और दो चीज़ें हमें ऐड करनी है, that is going to be by import. हमें आइकन्स ऐड करना है। देखो अगर मैं आपको बताऊँ आइकन्स क्या कहाँ पर है, असेट्स के अंदर अगर आप जाओगे तो bomb dot P H P आपको दिखेगा, पी एन जी दिखेगा, ये हमें शो करवाना है अगर बॉम्ब आ गया तो। और ये है गोल्ड, ठीक है, तो गोल्ड डॉट पी एन जी दिखेगा जो कि हमें शो करवाना है, ठीक है। सो लेट्स सी, तो मैं जल्दी से इंपोर्ट करता हूँ गोल्ड को, import gold icon from dot dot slash assets के अंदर से भाई हमें जाना है गोल्ड वाले इसके अंदर, तो गोल्ड डॉट पी एन जी है, गोल्ड डॉट पी एन जी, और उसके बाद है भाई दूसरा अपने पास कौन सा है, दैट इज़ गोल्ड, और दूसरा हमारे पास था बॉम्ब डॉट पी एन जी, ठीक है। तो इस पर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो ये सही से आ रहा है, ठीक है, ओके, अभी सही से चल रहा है। और इसको मैं आई चेंज करता हूँ बॉम्ब आइकॉन, बॉम्ब आइकॉन और गोल्ड आइकॉन, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा, एक इमेज डालूंगा सबसे पहले यहाँ पर, let image equals to let image और set image use state false या फिर नल रख सकता हूँ इसको। और इस इमेज को हम तभी प्रेजेंट करेंगे जब ये माइन नहीं है। तो हम पहले तो करेंगे भाई सेट इमेज इक्वल्स टू हम कर देंगे अपनी जो गोल्ड वाली है, गोल्ड आइकॉन हम सेट करेंगे। और इसको मैं डिस्प्ले तभी करूँगा, इसको डिस्प्ले तब करो, इसको डिस्प्ले हम तब करेंगे जब इमेज है, ठीक है। तो इमेज है तो हमें करना है भाई I M G S R C, S R C के अंदर हम डालेंगे इमेज और एल्स, एल्स हम करेंगे भाई नल, ठीक है। बहुत ही सीधी सी चीज़ है। या फिर मैं ऐसे भी कर सकता हूँ एंड एंड, और ऐसे भी मैं कर सकता हूँ ईजीली, और ये सही से चलेगा, ठीक है, मुझे पता है। तो आप देख सकते हो अभी सही से चल रहा है, लेकिन आप देख सकते हो कि ये जो गोल्ड है इसका सिंबल कितना बड़ा आ रहा है, राइट। तो मुझे इसको पहले तो हाइट और विड्थ देनी पड़ेगी। तो हाइट मैं दे देता हूँ भाई 90 और विड्थ मैं दे देता हूँ भाई 90, ठीक है। लेट्स सी, अभी मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा, अभी आप देख सकते हो सही से आ रहा है। अभी एक और चीज़ है कि भाई इस पर तो गोल्ड आ गया है, तो इस पर जैसे मैं होवर करता हूँ तो फिर से ये साउंड वाला इफेक्ट प्ले ही नहीं होना चाहिए, राइट। तो मैं क्या करूँगा, इफ इमेज, अगर इमेज है, अगर इमेज नहीं है तभी ये प्ले होगा, ठीक है, बाकी प्ले नहीं होगा, ठीक है। ओके, अब देखना इसके ऊपर इमेज है, ठीक है, तो इस पर जैसे मैं होवर करूँगा तो ये प्ले नहीं होगा, लेकिन इसके ऊपर नहीं है इमेज तो ये हो रहा है, ठीक है, होवर पे। अभी मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो ये भी आ गया, ठीक है। ओके, तो ये सही से काम कर रहा है। अभी एक और चीज़ करनी है भाई, अगर माइन है ना तो मैं सेट इमेज करना है mine icon, icon mine icon. अगर माइन है ना भाई, यस, अगर माइन है तो ध्यान से सुनना हमें क्या करना है, तो हमें हर एक के लिए सेट कर देना है सेट इमेज वाला, ठीक है। तो हमें हर एक के लिए सेट कर देना है सेट इमेज वाला। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं वो मुझे सोचना पड़ेगा थोड़ा, लेकिन कोई बात नहीं। आ, हम क्या करेंगे, हम गेम ओवर को लिसन करेंगे, ठीक है। तो हम गेम ओवर को चेंज कर दिया हमने, अभी हमें गेम ओवर को सिर्फ लिसन करना है, तो मैं इसको ऐसे ही लिसन कर सकता हूँ। यूज़ इफेक्ट आपको यूज़ करना है, यूज़ इफेक्ट हुक। इसका पहला जो आर्ग्यूमेंट होता है भाई वो एक होता है फंक्शन, और दूसरा होता है आपका पैरामीटर। गेम ओवर मैं यहाँ पर लिखूंगा, इसके अंदर मैं लिखूंगा भाई इफ गेम ओवर है, ठीक है, अगर गेम ओवर हो चुकी है भाई तो हमें करना है हमें एक और कंडीशन डालनी है, इफ़ माइन, अगर माइन है तो सेट आइकन कर दो भाई, आ, सेट इमेज कर दो भाई। इमेज को कैसे सेट करोगे आप, माइन आइकॉन से, ठीक है, माइन आइकॉन या फिर बॉम्ब आइकॉन, सॉरी, इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पर एल्स में पेस्ट करता हूँ। सेट इमेज आइकन में मैं कर दूंगा भाई आ, क्या दूसरा क्या है, गोल्ड आइकॉन, ठीक है, गोल्ड आइकॉन, ओके। इसको मैं फॉर्मेट करूँगा यार अच्छी तरीके से, तो ये फॉर्मेट हो गया ऑटोमेटिकली, ठीक है, अभी सही से चल रहा है। Now what is this, React you has has a dependency in has a missing dependency mine, either include it or remove it from the dependency array, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर माइन भी कर देता हूँ भाई, ठीक है, जो माइन है इसको भी मैं चलो कर देता हूँ, ठीक है, नो प्रॉब्लम। अभी अभी हम देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। और जैसे ही ये सेट इमेज हो जाएगी तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पर आ जाएगी, इमेज एंड ओके। तो अभी मेरे ख्याल से सही से चलेगा। ओके, अभी मुझे इसको रिफ़्रेश करूँ, अभी हमें देखना है भाई क्या होता है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो सबसे पहले एक और चीज़ हमें करनी है भाई, हमें अलर्ट भी डालना है, हमें अलर्ट भी डालना पड़ेगा। Alert you lose the game, ठीक है, आप हार गए हो गेम, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर आ गया है यू लूज द गेम, और यहाँ पर जो भी जहाँ जहाँ पर भी माइन है वो सारी चीज़ें बता रहा है, ठीक है। और एक चीज़ करनी है, क्लिक तभी होगा if game over, if game over तो भाई रिटर्न करो, अगर गेम ओवर हो गई है तो रिटर्न कर भाई, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो यू लूज़ द गेम, और अपनी जो गेम है वो ओवर हो गई है। तो अभी जैसे मैं क्लिक करता हूँ किसी भी चीज़ पे तो यहाँ पर नहीं आ रहा। और एक चीज़ करनी है, हमें स्कोर पास करना है सबसे पहले। तो मैं इसका एक काम करता हूँ, नया नया सा स्टेट बनाता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ ऊपर वाले को। यहाँ पर मैं लिखूँगा भाई स्कोर, स्कोर यहाँ पर हम लिखेंगे सेट स्कोर, ठीक है, और इसको मैं पास करूँगा स्क्वायर के अंदर। So set score equals to set score, ठीक है, मुझे सिर्फ स्कोर सेट स्कोर ही पास करना है। और उसके बाद हम यहाँ पर यूज़ करेंगे इसको ऐसे स्कोर, और यहाँ पर हम लिख सकते हैं P T S. P T S का मतलब होता है भाई पॉइंट्स, ठीक है। क्या हो रहा है पता नहीं चल रहा। ओके, जो इनिशियल स्कोर होगा अपना वो होगा भाई सौ, ठीक है। तो सौ पी टी एस अभी बता रहा है, पॉइंट्स बता रहा है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो भाई हो जाना चाहिए, अगर माइन नहीं है तो हो जाना चाहिए भाई सेट स्कोर, ओके मुझे यहाँ पर गेट भी कराना पड़ेगा सेट स्कोर के पहले। तो सेट स्कोर मैंने यहाँ पर गेट करा लिया, इसको मैं कॉपी करूँगा और जल्दी से यहाँ पर कहाँ पर लिखूँगा, मैं यहाँ पर लिख दूँगा भाई सेट स्कोर इक्वल्स टू जो भी अपने पास अभी करंट स्कोर है, तो करंट स्कोर देखो स्टेट यू स्टेट फंक्शन के अंदर हम दो हिसाब से कर सकते हैं। हम लोग क्या कर सकते हैं कि फंक्शन पास कर सकते हैं, ठीक है। हम ऐसे एक फंक्शन पास कर सकते हैं और इसकी जो आर्ग्यूमेंट होती है ना भाई, ये एक अरे फंक्शन, एरो फंक्शन है, आप ध्यान से देखो तो आपको पता चलेगा ये एरो फंक्शन की सिग्नेचर है। और इसकी जो पहली आर्ग्यूमेंट होगी वो होगी भाई आपकी प्रीवियस वैल्यू, ठीक है। तो प्रीव वैल्यू, और प्रीव वैल्यू हम क्या करेंगे, हम रिटर्न कराएंगे जो कि हमें लेटेस्ट वैल्यू जो चाहिए उसको हम रिटर्न कराएंगे। तो प्रीवियस वैल्यू कौन सी है भाई, प्रीवियस वैल्यू जो प्रीवियस वैल्यू हमें मिलेगी ये हमें पहली वैल्यू मिलती है। उसके बाद हमें सौ प्लस करना है, कितना, सौ प्लस नहीं करना भाई, हमें इंटू टू करना है, ठीक है। तो टू दो गुना हो जाएगा जब भी हम इसको करेंगे तब, ठीक है। सो लेट्स सी, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर पॉइंट जो है वो दो सौ हो गए और यार मैं लूज़ कर गया, ठीक है, गेम को। अब देखते हैं फिर से एक बार, पहली ही बार मैं लूज़ कर गया, अब देखते हैं, वाह दो सौ पॉइंट हो गया और फिर से लूज़ कर गया। पता नहीं यार मैं लूज़ क्यों करता जा रहा हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखना, और भाई मैं फिर से लूज़ कर गया, ठीक है। तो ये अपनी गेम है वो पूरी की पूरी बन चुकी है और आप इसको एंजॉय कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ खेल सकते हो, ठीक है। मतलब दोस्तों के साथ तो नहीं खेल सकते, लेकिन एक ही पीसी में अगर आपका दोस्त आपके घर पे आया है तो आप खेल सकते हो, ठीक है। बहुत ही इंजॉयबल गेम है, इसको आप लाइव कर सकते हो, अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर शामिल कर सकते हो। तो that's it for the today's video दोस्तों। अगर आपको यार और आपको पूरा का पूरा आपको पूरा का पूरा कोड डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा दोस्तों। कोई भी अगर डाउट है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। Thank you for watching this video दोस्तों। आ, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ में शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, दबा के शेयर करें यार, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ और सब्सक्राइबर की ज़रूरत है। Thank you for watching this video, I will see you next time.